यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ सलोडी के गाउं धुर्बनी में पिछले कई दिनों से पानी की समस्या हो रही है गाउं में पानी ना होने के कारण लोगों को 2 किलो मीटर दूर पानी भर के लाना पड़ता है इतना ही नहीं लोगों को अपनी रोज मरना के कामों को पुरा करने के लिए भी पानी नहीं मिल पाता गाउं के लोगों का कहना है कि उनके गाउं में पिछले कई दिनों से पानी की समस्या हो रही है इस बारे में उन्होंने आई पीच विभाग को भी कई बार सूचना दी लेकिन इसके बावजूद भी उनके इस समस्या को दूर नहीं किया जा सका वहीं जब इस बारे में IPH विभाग के SDO भुपेंदर सिंग का कहना है कि सलूरी IPH विभाग में जितने भी एरिया आते हैं वहां पे जल्द से जल्द पानी की समस्याओं को दूर कर दिया जाएगा अब मैं अपनी समस्याओं बताना चाहूंगा जो पानी के रिगार्डिंग है कि पानी नहीं आ रहा है हमारे इलाके में बहुत दिनों से पानी नहीं आ रहा है यह कोई इसका स्थाई जो आपका हल नहीं किया जा रहा है, हम continuously बोल रहे हैं, लगातार बोले जा रहे हैं कि हमें solution किया जाए पानी का, कुछ न कुछ तो हमें बताया जाए पर नहीं, temporary basis पर जो भी हमारे साथ solution किया जाता है पानी का, पानी की समझे बहुत दिनों से आ रहे कुछ पर रहे हैं, आ झाला जाए जांन किया जाए पानी का, की समझे जाए जाए लैज तो हमें जुछ तो हमें आ वा जा जा